Hello friends, welcome to government job genuine notification YouTube channel. National scholarship portal NSP क्या है, इसके बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आप जानते हैं एनएसपी के बारे में तो फिर आपको बता दूं कि यहाँ पर रजिस्ट्रेशन भी इसके स्टार्ट हो चुके हैं। और अगर आप एनएसपी के बारे में नहीं जानते हैं तो वीडियो के एंड तक देखिएगा, हम सारे पॉइंट्स इस वीडियो में क्लियर करेंगे। एनएसपी क्या है, इसके लिए क्या एलिजिबिलिटी है, योग्यता क्या होनी चाहिए, आवेदन कौन कर सकता है, ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से हैं एंड पैसा कितना मिलता है, क्योंकि ये स्कॉलरशिप स्कीम है सो इसमें आपको कितनी स्कॉलरशिप मिलती है उन सभी स्टूडेंट के लिए इस ये जो वीडियो है सभी स्टूडेंट्स के लिए हेल्पफुल रहेगा। अगर आप नहीं जानते हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। ओके, सो हम एनएसपी क्या है, ये एक नेशनल स्कॉलरशिप स्कीम है। ये जो सेंट्रल लेवल की स्कॉलरशिप स्कीम है और इसकी स्कीम के अंतर्गत स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप दी जाती है, सभी स्टूडेंट को स्कॉलरशिप मिलती है। अब अगर आप बात करें कि इसके लिए किस क्लास के स्टूडेंट एलिजिबल हैं या क्या योग्यता होनी चाहिए, तो इसमें जो क्लास है क्लास फर्स्ट से लेकर के हायर एजुकेशन तक ये स्कॉलरशिप दी जाती है। मिनिमम अगर आप फर्स्ट क्लास में हैं तो भी आप इसके लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और इसके लिए आप जो स्कॉलरशिप है वो आप ले सकते हैं। अगर आपने हायर एजुकेशन की हुई है, जैसे कि इसमें आपने कोई भी प्रोफेशनल कोर्स किया हुआ है, जैसे आप मेडिकल फील्ड में हैं या आपने इंजीनियरिंग में बीई बीटेक किया हुआ है, तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल होते हैं। इसके लिए आप रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन आप कर सकते हैं और आपको सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू स्कॉलरशिप मिलती है। ओके, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ये जो स्कॉलरशिप है इसकी शुरुआत गरीब और आर्थिक रूप से जो कमज़ोर वर्ग के लिए की गई थी, क्योंकि जो कि अपने बच्चों को पैसों के अभाव में या आर्थिक कंडीशन ठीक ना होने के कारण अच्छी शिक्षा नहीं दे पाते हैं, तो उसी के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ये स्कीम चलाई गई है। हर साल इसके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होते हैं। आज के जो ये जो सेशन है 2021-2022, इसके भी आप देख रहे हैं, इसका आप ऊपर देखिए फॉर एकेडमिक ईयर 2021-2022 के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं। सो अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो ऑनलाइन आपको इसमें रजिस्ट्रेशन करना होगा। ओके, अब हम बात करेंगे इसमें जो स्कॉलरशिप है वो किस तरह से मिलती है। तो देखिए कैटेगरीज के हिसाब से भी इसमें स्कॉलरशिप दी जाती है और क्लास के बेस पर आपको स्कॉलरशिप यहाँ पर डिफरेंट रहती है। अब हम बात करेंगे इसमें एलिजिबिलिटी की। तो इंडियन सिटीज़न, एक तो आपका भारतीय नागरिक होना ज़रूरी है, इंडियन सिटीज़न इसके लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। साथ में इसमें दिया गया है कि एनुअल अर्निंग आपके जो फैमिली की यानी जो पेरेंट्स की एनुअल अर्निंग 1 लाख से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। एंड सेकंड जो कंडीशन है उसमें पीडब्ल्यूडी यानी कि जो दिव्यांगजन जो कैंडिडेट है उनके लिए 2 से 2.5 लाख अर्निंग एनुअल अर्निंग रखी गई है। सो, अगर इससे ज़्यादा नहीं है, क्योंकि ये जो अर्निंग आप यहाँ पर एप्लीकेशंस देखेंगे मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स, ये देखिए यहाँ पर। सो, इसमें जो कैंडिडेट आते हैं वो भी यहाँ पर आप रीड कर सकेंगे। इसको आप ओपन करेंगे कि इसके अंतर्गत कौन इसमें अप्लाई कर सकता है। तो अलग-अलग स्कीम्स हैं, यहाँ पर देखिए pre matric scholarship scheme, okay, next है पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम। इसके अलावा merit cum means scholarship for professional and technical courses. अगर आपने प्रोफेशनल या टेक्निकल कोर्सेज किए हैं तो उसके लिए स्कीम यानी आपको स्कॉलरशिप, जैसा कि मैंने बताया इसमें हायर जो क्वालिफिकेशन है उनके लिए भी यहाँ पर स्कॉलरशिप मिलती है एंड साथ में कुछ और ऑप्शंस दिए गए हैं। तो अगर हम इसमें देखेंगे कि इसकी अगर आप 2021 एंड 22 के लिए रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो इसमें जो स्कीम यानी कि प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप की जो डेट है वो 15 नवंबर 2021 है। 15 नवंबर 2021 तक आप इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। पोस्ट मैट्रिक के लिए 30 नवंबर 2021 है और अगर आपने प्रोफेशनल कोर्सेज किए हुए हैं और स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए है पंद्रह दिसंबर सॉरी तीस नवंबर 2021। ओके, सो यहाँ पर आप चेक कर लीजिएगा। अब हम देखेंगे कि इसमें ये जो है इसमें कौन-कौन आते हैं माइनॉरिटी में। तो यहाँ पर आपका ये पूरा ओपन हो जाएगा। एलिजिबिलिटी आप देख रहे हैं, पहले तो आपका इंडियन सिटीज़न होना ज़रूरी है, सेकंड आपकी जो एनुअल अर्निंग मैंने आपको बताई फैमिली की, एंड थर्ड है इसमें कि आपका जो भी लास्ट जो आपने क्लास की हुई है उसमें आपका मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। ओके, एंड यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन आप देखेंगे एंड यहाँ पर नीचे हम देखेंगे सिलेक्शन प्रोसीजर यहाँ पर दिया गया है, ड्यूरेशन, रेट ऑफ स्कॉलरशिप देखेंगे यानी आपको स्कॉलरशिप किस तरह से मिलती है। तो रेट ऑफ स्कॉलरशिप यानी कि आपको एडमिशन फ़ीस मिलती है, ट्यूशन फीस मिलती है इसमें आपको, जिसका कि 500 per annum subject to acute, वो आप यहाँ पर देख रहे हैं क्लास सिक्स टू एट्थ के लिए है एंड ट्यूशन फीस यहाँ पर दी गई है। साथ में फॉर क्लास फर्स्ट से लेकर के फिफ्थ के लिए hundred per month four day scholar यहाँ पर दी जाती है। नेक्स्ट है यहाँ पर फोर क्लास, तो यहाँ पर अभी हमने देखा था कि क्लास वन से अगर फिफ्थ के लिए आप करते हैं तो hundred per month for day scholar, and अगर आप क्लास सिक्स से टेंथ तक के लिए करते हैं so six hundred rupees per month for hostelers, and यहाँ पर hundred per month for day scholar दिया जाता है। सो, यहाँ पर इस तरह से आप देख सकते हैं स्कॉलरशिप आपको किस तरह से दी जाती है। इसके अलावा अगर हम डॉक्यूमेंट्स की बात करेंगे तो जो डॉक्यूमेंट्स हैं, रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स हैं, इसमें आपका लगता है आय प्रमाण पत्र, आपके जो भी पेरेंट्स का आय प्रमाण पत्र आपको देना होगा। उसके अलावा इसमें लगेगा जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र यानी डोमिसाइल सर्टिफिकेट जहाँ के आप निवासी हैं, आधार कार्ड होना जरूरी है और रिसेंटली आपने जो पास आउट क्लास की हुई है उसकी मार्कशीट आपको लगेगी, passport size photo and bank passbook आपको यहाँ पर देनी होगी।
अब ये जो माइनॉरिटी है इसमें कौन-कौन आते हैं, तो यहाँ पर आप फिफ्थ पॉइंट देख रहे हैं, मुस्लिम, सिख्स, क्रिश्चियंस, बुद्धिस्ट, जैन यहाँ पर आएंगे और साथ में I think S C, S T, O B C candidate यहाँ पर आना चाहिए। सो वो कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकेंगे। एंड इसमें रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है, इसको भी आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। सो Friends, I hope आपको वीडियो पसंद आया हो, हेल्पफुल रहा हो। वीडियो हेल्पफुल रहा हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.